Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? होप आप लोग अच्छे ही होंगे। लास्ट ब्लॉग को मैंने एंड किया था तो उसी ब्लॉग को मैं आगे कंटिन्यू कर रही हूँ। अभी मैं आई हूँ छत पर कपड़े डालने के लिए। तो मैंने सोचा कि छत से ना काफ़ी अच्छा नज़ारा दिखता है, आप लोगों को भी मैं दिखाती हूँ। यहाँ पर सामने हाईवे निकला हुआ है, इसीलिए ये ट्रक वगैरह निकल रहे हैं। और चारों तरफ़ ना काफ़ी हरियाली है, आप देख सकते हैं, खेत वगैरह बने हुए हैं। वही मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ और आप लोगों को मेरी आवाज़ काफ़ी चेंज लग रही होगी बिकॉज़ मुझे जो है कोल्ड है, इसीलिए मुझे वॉइस ओवर करने में काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है। और काफ़ी लोगों ने जान भी लिया था मेरी आवाज़ से कि मुझे कोल्ड है। लास्ट वीडियो पर मुझे काफ़ी कमेंट भी आए थे। तो जी हाँ, मेरी अभी थोड़ी हेल्थ जो है वो ठीक नहीं है।
जन्मदिन वाली है ना?
अभी मैं आ गई हूँ नीचे और यहाँ पर आप देख सकते हैं मम्मी जो है वो लंच की तैयारी कर रही हैं और मेरी जो सिस्टर है वो बर्तन वगैरह रखे हुए थे तो उन्हीं को क्लीन कर रही थी। बिकॉज़ टिक्कू जो है इस टाइम पर सो रहा था और मम्मी जो है बना रही हैं गर्मा गर्म पूरियाँ। साथ ही में उन्होंने बनाई है आलू की सूखी सब्ज़ी। तो बस ये पूरियाँ हैं, सब्ज़ी भी बनकर तैयार हो चुकी हैं। मम्मी सभी से बोल रही थी कि गरम गरम खा लो, क्योंकि जो पूरियाँ हैं ना वो गरम ही अच्छी लगती हैं खाने में। और यहाँ पर मैं जो है पूजा कर रही हूँ। निक्कू को देखिए उसकी मस्ती चल रही है बिकॉज़ कैमरा जो है ना ऑन था इसीलिए। और आज जो है ना मैंने काफ़ी लेट नहाया है बिकॉज़ सामान वगैरह मैं रख रही थी, बैग वगैरह लगा रही थी। टाइम का ना पता ही नहीं चलता, वैसे भी सर्दियों के दिन आ गए ना तो बहुत जल्दी जो टाइम है वो निकल जाता है। और अभी तो वैसे भी हम इंदौर आए हुए हैं तो सभी लोग साथ में है ना तो बहुत जल्दी टाइम निकल जाता है फैमिली के। अभी मैं आ गई हूँ किचन में और मैं इनके लिए लगा रही हूँ प्लेट, इनको मैं खाना रख के दे दूँगी क्योंकि पूरियाँ गर्म ही अच्छी लगती हैं खाने में। और मम्मी काफ़ी बार बोल भी चुकी हैं कि सब लोग खाना खा लो। तो बस यहाँ पर मैं वही प्लेट लगा रही हूँ, साथ ही मैं रखूँगी मिर्ची का अचार जो कि अच्छा लगता है। हम लोग भी डी मार्ट से लेकर आए हैं। मेरी सिस्टर भी जो है अभी किचन में ही है और यहाँ पर जो प्लेट है वो लगकर तैयार हो चुकी है। सो मैं आप लोगों से भी बोल रही हूँ, आ जाइए खाने के लिए, हमारे साथ लंच कर लीजिए। मैं इनको दे आई हूँ खाना और फिर से आ गई हूँ किचन में। तो मम्मी मुझसे बोल रही थी कि तुम भी खाना खा लो, तो बस मैं भी यहाँ पर बैठ गई हूँ, इन्हीं के साथ खा रही हूँ। मैंने ज़्यादा नहीं खाया था, सिर्फ दो पूरियाँ ही खाई थी। और निक्कू जो है ना अपनी बुक्स वगैरह रख रहा था, उसकी क्लास हो चुकी है, तो मैं उससे बोल रही थी कि निक्कू तुम भी खा लो। तो अब वो बोला कि ठीक है मासी, मैं ये बुक वगैरह रख लेता हूँ, उसके बाद आप मेरे लिए भी प्लेट लगा देना।
यहाँ पर मैंने निक्कू के लिए भी लगा दी है प्लेट तो वो भी हमारे साथ लंच एंजॉय कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे जो टिक्कू जी हैं वो सोकर उठ गए हैं। वो थोड़ा सा रो रहा था, परेशान कर रहा था। तो मेरी जो सिस्टर है उसको गोद में लिए हुए हैं क्योंकि उसको ना गोदी में अच्छा लग रहा था। वैसे हमारा जो टिक्कू है ना वो सोकर उठता है तो रोता नहीं है, लेकिन बच्चे हैं कभी कभी चिड़चिड़े हो जाते हैं। तो बस यहाँ पर मैं जो है मम्मी की हेल्प करवा रही हूँ। मम्मी पूरियाँ बेलती जा रही हैं और मैं फ्राई करती जा रही हूँ। और अभी मम्मी ने भी खाना नहीं खाया है, ना ही मेरी सिस्टर ने खाया, इसीलिए मैंने सोचा कि मैं बनवा देती हूँ। साथ ही साथ हम लोग बातें भी कर रहे थे और इनकी विंडो से ना काफ़ी धूप आती है तो मैं वही बोल रही थी, बहुत धूप आ रही है फेस पर। वैसे तो इंदौर में जो है ठंडक हो गई है, सुबह शाम ठंडक रहती है, लेकिन दिन में जो धूप निकल रही थी ना वो काफ़ी तेज़ धूप निकल रही थी। दिन में जो है गर्मी लग रही थी because धूप काफ़ी तेज़ थी, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ जो है ना सुबह शाम भी अच्छी खासी ठंडक है और दिन में भी धूप जो है ना वो तेज़ नहीं निकल रही है। इसीलिए मैं बोल रही थी अपनी सिस्टर से कि इंदौर में तो गर्मी है, हमारे ग्वालियर में गर्मी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर दिन का जो वेदर है ना वो काफ़ी गर्म है ग्वालियर के कंपैरिजन में। यहाँ पर मैं अपनी सिस्टर के लिए प्लेट लगा रही हूँ और अब मम्मी भी यहाँ पर बैठकर खाना खा रही हैं सबसे लास्ट में। मम्मियाँ होती हैं ऐसी हैं, पहले बच्चों को खिलाती हैं, उसके बाद खुद खाती हैं। और साथ ही में जो है टिक्कू भी सो रहा है, आप देख ही सकते हैं, क्योंकि इसकी नींद पूरी नहीं हुई थी ना, इसीलिए वो थोड़ा परेशान कर रहा था, क्योंकि वो कच्ची नींद में उठा था। बच्चों की नींद पूरी ना होना तो वो थोड़े चिड़चिड़े हो जाते हैं।
Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? होप आप लोग अच्छे ही होंगे। जैसे कि आप सभी जानते हैं, हम लोग आए हुए हैं इंदौर। कल हम लोग आए थे मंडे को और आज ट्यूसडे को हम लोग रिटर्न जा रहे हैं because हम एक दिन के लिए ही आए थे। तो बस जाने की तैयारी हो रही है और थोड़ा बहुत सामान रह गया, उसी को मुझे पैक करना है, क्योंकि इंदौर आते हैं तो थोड़ी बहुत शॉपिंग तो करते ही हैं। खासकर मैं डी मार्ट ज़रूर जाती हूँ और वहाँ से ना काफ़ी सारा सामान लेकर आती हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है वहाँ पर काफ़ी अच्छे डिस्काउंट रहते हैं जो कि हमारे ग्वालियर में नहीं मिलते हैं। तो बस कल हम लोग जो हमारा काम था वो हमने किया, उसके बाद हम लोग राजबाड़े गए, वहाँ से हमने थोड़ी सी शॉपिंग की और फिर हम लोगों ने जो है ना थोड़ी शॉपिंग डीमार्ट से की। तो जो भी शॉपिंग की है ना, वो आप लोगों को मैं घर चल के दिखाऊँगी। बाकी मॉर्निंग में मैंने बैग वगैरह सेट कर लिया। ज़्यादा कुछ कपड़े वगैरह हम लेकर ही नहीं आए थे because हमको रुकना ही नहीं था। हम एक दिन के लिए आए थे तो जो भी शॉपिंग की थी वो भी रख लिया है। थोड़ा बहुत रह गया है तो उन्हीं को मुझे रखना है अरेंज करके। हम लोगों ने खाना वगैरह खा लिया है। मम्मी ने बनाई थी आलू की सब्ज़ी, साथ में बनाई थी गर्मा गर्म पूरियाँ। तो यही आज का हमारा लंच था because हम लोगों ने काफ़ी लेट खाना खाया है। इवनिंग ही समझ लीजिए, हम लोगों ने चार बजे के बाद तो खाना खाया है और बस अब हो रही है जाने की तैयारी क्योंकि छः बजे हम लोगों को निकलना है और हम लोग जाएँगे ट्रेन से। तो ट्रेन में अब ये है कि स्टेशन जो है ना एक घंटे पहले पहुँचना पड़ेगा। तो बस अब तैयारी कर रहे हैं ताकि हम लोग निकल पाए। हमारी जो ट्रेन है वो आठ बजे की है और हम छः बजे के बाद जो है यहाँ से निकल जाएँगे। Because before time पहुँच जाओ तो ज़्यादा अच्छा है। अभी कुछ भी पता नहीं है कि रास्ते में कितना ट्रैफ़िक वगैरह मिलेगा, अभी कुछ नहीं पता। ये हमारा निक्कू है। निक्कू आप निक्कू करता है काफ़ी मस्ती। से हाय।
Hi everybody.
और टिक्कू जो है अभी सो रहा है और इस बार ना बिल्कुल भी पता नहीं चला क्योंकि एक दिन के लिए आए थे और टाइम कैसे निकल गया। एटलीस्ट कम से कम पहले हम लोग आते थे, तीन से चार दिन तो रुकते थे और इससे पहले हम लोग आए थे टिक्कू के बर्थडे में। लेकिन अभी ना बहुत जल्दी एक दिन के लिए आए हैं तो टाइम कैसे निकल गया पता नहीं चला। निक्कू टिक्कू के साथ ज़्यादा टाइम ही नहीं स्पेंड किया because कल हमारा दिन पूरा ऐसे निकल गया। हम लोग नाइट में कल बहुत लेट हो गए थे। साढ़े ग्यारह ग्यारह का टाइम हो गया था तब हम लोग आए थे, फिर फटाफट हम लोगों ने खाना वगैरह बनाया। यहाँ पर मेरी सिस्टर मुझे काफ़ी हंसा रही है। तो बस हम लोग जो है ना लेट हो गए थे नाइट में, इसलिए वीडियो कंटिन्यू नहीं किया। तो सोचा आज आप लोगों से बात कर लेती हूँ because आप लोगों से बात करने का टाइम ही नहीं मिला। ब्लॉग शूट ही नहीं ज़्यादा कर पाई, ना ही एडिटिंग कर पाई, ना आप लोगों के साथ कुछ शेयर किया है। तो अब मैं जो है ना ग्वालियर पहुँच कर ही आराम से वीडियो एडिट करूँगी, आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। ये अपना ब्लॉग शूट करने की तैयारी में मम्मी आ गई हैं, मम्मी से आए। एक यूट्यूबर हैं, आप सभी जानते हैं, सो जाकर चेक कर लीजिएगा।
और मेरे चैनल का नाम है Indian mom busy life by Natasha.
Mummy यहाँ पर सोच रही है फ़ोटो क्लिक होना है, लेकिन हम लोग जो है वीडियो बना रहे हैं, हमारा मस्ती टाइम। मम्मी बोल रही फ़ोटो खींच दो।
हाँ चलो।
हम लोग आए हुए हैं छत पर कपड़े उठाने के लिए।
तो बस यहाँ पर मैं जो है कपड़े उठा रही हूँ क्योंकि ये जो है हमें लेकर जाना है और सूख चुके हैं। तो बस ले जाकर इनको भी मैं पैक कर लूँगी और वैसे तो सारी पैकिंग मैंने कर ली है, बस यही जो कपड़े हैं वो रह गए थे। अभी यहाँ पर मैं जो है बैग पैक कर रही हूँ, जो कपड़े उठाकर लेकर आई हूँ ना उन्हीं को रख रही हूँ और जो सामान रह गया था तो बस ये भी पैकिंग में जो है मेरी हेल्प करवा रहे हैं। लेकर तो हम एक बैग आए थे लेकिन हो दो बैग गए हैं क्योंकि शॉपिंग वगैरह की है ना, इसीलिए। साथ ही में मम्मी भी अपनी सूटकेस लगा रही हैं। वैसे उन्होंने भी पैकिंग कर ली थी, लेकिन जो रह गए हैं ना, लास्ट पैकिंग बोलते हैं ना जाते जाते याद आता है कि ये भी रखना है, वो भी रखना है तो बस हम लोग वही यहाँ पर कर रहे हैं। और बस देख रहे थे कि कहीं कुछ रह तो नहीं गया है कोई भी सामान, क्योंकि होता है ना, कुछ ना कुछ छूट ही जाता है। और बस जाने से पहले यहाँ पर मेरी सिस्टर बना रही हैं हम सभी के लिए चाय।
हेलो हेलो।
आ जाओ।
हमारे जो टिक्कू जी हैं वो सोकर उठ गए हैं और उठते से ही चालू हो गई है उनकी मस्ती। तो आप लोग भी देख लीजिए निक्कू टिक्कू की मस्ती।
टिक्कू। खिलवाओ उसको भी खिलाओ। गिराना मत गिराना मत।
अकेले चला
खिलाओ।
यहाँ पकड़ो यहाँ पकड़ो ऐसे हाथ। घोड़ा चलना है।
नीली नीली एक ही ड्रेस मिल रही है दोनों।
ये देखिए हमारा प्यारा सा टिक्कू, ये खेल रहा था ना और मैंने इसको पकड़ लिया यहाँ पर। कुछ बोल नहीं रहा था, हम देख सकते कैमरे को देख रहा है, एकदम बिल्कुल शांत था। उसको ये था कि मुझे पकड़ लिया है तो बस अब जो है यहाँ पर दोनों खेल रहे हैं। और बस चाय बनकर तैयार हो चुकी है तो जाने से पहले सभी लोग बैठकर एक साथ इवनिंग की चाय पी रहे हैं। अभी हम लोग घर से निकल रहे हैं और जीजू भी आ चुके हैं ऑफ़िस से, आप देख सकते हैं मम्मी भी रेडी हैं, हमारी ऑटो भी आ चुकी है तो बस अब हम लोग बैठेंगे। और यहाँ पर निक्कू टिक्कू और मेरी सिस्टर से बाय कर लीजिए, हम सभी को वो बाय बोल रहे हैं, क्योंकि इंदौर का ये मेरा लास्ट ब्लॉग है, सो अब ये मेरे ब्लॉग में आप लोगों को देखने के लिए नहीं मिलेंगे। तो बस हम लोग निकल चुके हैं, रास्ते में ही हैं और काफ़ी अच्छा लगता है इंदौर आना। बहुत टाइम के बाद आए हैं, जब से ये लॉकडाउन हुआ उसके बाद से अब हम लोग आए हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, हम लोग पहुँच चुके हैं इंदौर रेलवे स्टेशन। और रेलवे स्टेशन पे ना बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं थी, जैसे पहले रहती थी ना, उस हिसाब से अब भीड़ नहीं थी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आप लोगों से मिलती हूँ सीधे ग्वालियर पहुँच because हमारा नाइट का सफ़र है तो ज़्यादा कुछ मैंने शूट नहीं किया। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।